मेरी ख्वाहिश। वह प्राइमरी स्कूल की टीचर थी। सुबह उसने बच्चों का टेस्ट लिया था और उनकी कॉपियाँ जांचने के लिए घर ले आई थी। बच्चों की कॉपियाँ देखते देखते उसके आंसू बहने लगे। उसका पति वहीं लेटे टीवी देख रहा था। उसने रोने का कारण पूछा। टीचर बोली, सुबह मैंने बच्चों को मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश विषय पर कुछ पंक्तियाँ लिखने को कहा था। एक बच्चे ने इच्छा जाहिर करी है कि भगवान उसे टेलीविज़न बना दे। यह सुनकर पतिदेव हंसने लगे। टीचर बोली, आगे तो सुनो। बच्चे ने लिखा है, यदि मैं टीवी बन जाऊंगा तो मेरे घर में मेरी एक खास जगह होगी और सारा परिवार मेरे इर्द गिर्द रहेगा। जब मैं बोलूँगा तो सारे लोग मुझे ध्यान से सुनेंगे, मुझे रोका टोका नहीं जाएगा और ना ही उल्टे सवाल होंगे। जब मैं टीवी बनूँगा तो पापा ऑफिस से आने के बाद थके होने के बावजूद मेरे साथ बैठेंगे। मम्मी को जब तनाव होगा तो वे मुझे डांटेंगी नहीं, बल्कि मेरे साथ रहना चाहेंगी। मेरे बड़े भाई बहनों के बीच मेरे पास रहने के लिए झगड़ा होगा। यहाँ तक कि जब टीवी बंद रहेगा तब भी उसकी अच्छी तरह देखभाल होगी। और हाँ, टीवी के रूप में मैं सबको खुशी भी दे सकूँगा। यह सब सुनने के बाद पति भी थोड़ा गंभीर होते हुए बोला, हे भगवान, बेचारा बच्चा, उसके माँ बाप तो उस पर जरा भी ध्यान नहीं देते। टीचर पत्नी ने आंसू भरी आंखों से उसकी तरफ देखा और बोली, जानते हो यह बच्चा कौन है? हमारा अपना बच्चा, हमारा छोटू। सोचिए, यह छोटू कहीं आपका बच्चा तो नहीं? मित्रों, आज की भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में हमें वैसे ही एक दूसरे के लिए कम वक्त मिलता है और अगर हम वो भी सिर्फ टीवी देखने, मोबाइल पर गेम खेलने और फेसबुक से चिपके रहने में गवा देंगे तो हम कभी अपने रिश्तों की अहमियत और उससे मिलने वाले प्यार को नहीं समझ पाएंगे। चलिए प्रयास करें कि हमारी वजह से किसी छोटू को टीवी बनने के बारे में ना सोचना पड़े। उम्मीद है कहानी पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक और कमेंट करें, चैनल को सपोर्ट करें। धन्यवाद।